तो दोस्तों, आज नवंबर की 23 तारीख है और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ Leaf mould पत्तियों की जो बहुत ही बेहतरीन खाद रहती है वो किस तरह से रेडी की जाती है वो शेयर करूंगा। लेकिन इस वीडियो में जो खास बात है, हालांकि YouTube पर आपको बहुत सी पत्तियों की खाद बनाने की जो वीडियोस हैं वो अवेलेबल रहेंगी, लेकिन ये जो वीडियो है ये YouTube पर पहली बार देखने को मिलेगी। इस वीडियो में आपके साथ सक्कुलेंट पौधे, जिसको कि mini jade, portulacaria afra, elephant bush बोलते हैं, इस सक्कुलेंट पौधे से किस तरह से Leaf mould तैयार की जाती है और कम समय में, जो खास बात है, बहुत ही कम समय में आप इस पत्तियों की खाद को तैयार कर पाएंगे, ये सब शेयर करूंगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। और किस तरह से इन पौधों के bonsai डेवलप किए जाते हैं, किस तरह से इनकी कटिंग प्रूनिंग की जाती है, या फिर इनकी स्टेम्स को जो है वो cuttings को जो है वो ग्रो किया जाता है, ये सब वीडियोस का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इस पत्तियों की खाद को किस तरह से बनाया जाता है ये सब शेयर करने से पहले ये जो मैंने ऑलरेडी Leaf mould इसकी रेडी की है उसका जो रिजल्ट है पहले सबसे पहले आपके साथ ये शो करता हूँ। ये देखिए, सबसे ऊपर आपको थोड़ी सी जो बड़ी बड़ी स्टेम्स हैं जिसकी मैं आपको आज ये compost जो है, ये मन्योर जो है वो रेडी करना बताऊंगा। उसके अगर नीचे की साइड में आप देखेंगे इस तरह से जो ये मन्योर है जो थोड़ी सेमी डिकम्पोज है, अभी इसको डिकम्पोज होने में थोड़ा सा और समय लगेगा, लेकिन इन अगर पत्तियों को भी मैं यहाँ से निकाल दूँ, रिमूव कर दूँ, तो इसके बेस में मैं आपको दिखाता हूँ। इस तरह से देखिए, ये देखिए इस तरह से ये फुली डिकम्पोज जो मन्योर है आपको दिखाई देगी। ये पूरी तरह से जो खाद है वो रेडी है और इस तरह से आपको जो इंसेक्ट या पेस्ट आपको जो चलते हुए इस खाद में दिखाई देंगे। तो इनका सब ये वर्क रहता है, ये सब इस खाद को हेल्प करते हैं रेडी होने में। इस खाद को अगर बाहर निकाला जाए तो ये देखिए, ये काला सोना बोलते हैं इस खाद को, इस तरह से black gold भी बोला जाता है, काला सोना। तो यहाँ पर भी आपको जेड की जो स्टेम्स हैं अभी थोड़ी जो सेमी डिकम्पोज हैं अभी वो भी नज़र आएंगी। तो इस तरह से ये देखिए, ये काला सोना बिल्कुल रेडी है, अभी ये नमी में है, गीला है, लेकिन जैसे ही ये सूख जाएगा तो ये बहुत बेहतरीन एक जो खाद है ये बिल्कुल रेडी हो जाएगी। सबसे पहले इस खाद के बेनिफिट जान लेते हैं। इस खाद के बेनिफिट क्या रहते हैं। ये जो Leaf mould रहती है ये सभी तरह के न्यूट्रिएंट से भरपूर रहती है। अब इस पत्तियों की खाद में जो मैं इस जेड के पौधे से, मिनी जेड से रेडी करूंगा, इस सक्कुलेंट खाद में और दूसरे में डिफरेंस क्या रहता है? डिफरेंस ये रहता है कि ये जो खाद है एक तो बहुत जल्द तैयार होती है, लेकिन आप नॉर्मल अगर Leaf mould को नोटिस करेंगे तो नॉर्मल जो Leaf mould रहती है उसको छः महीने से एक साल तक का समय लग जाता है। डिपेंड करता है आपके एरिया के क्लाइमेट पर। अगर आपके एरिया में गर्मी अच्छे से पड़ती है तो आपकी जो Leaf mould है वो जल्दी से रेडी होगी, लेकिन अगर आपके एरिया में ठंडा टेम्परेचर रहता है तो इसको बहुत समय लग जाएगा। तो ये जो खाद है ये केवल एक महीने में रेडी की गई है। किस तरह से रेडी करना है अब ये भी जान लेते हैं। और एक जो और ख़ास बात रहती है इस खाद के अंदर, इसको बहुत कम क्वांटिटी में यूज़ करना पड़ता है गमलों के अंदर। नॉर्मली छोटे गमलों में 10 या 12 इंच के जो गमले रहते हैं उसके अंदर आप इसका केवल कह सकता हूँ कि 30 से 50 ग्राम का इस्तेमाल कीजिए, आपको जो रिजल्ट है वो बहुत अच्छा मिलेगा। मंथली इसको पौधों को फीड कीजिए। इस तरह की खाद को रेडी करने के लिए सबसे पहले आपको कुछ cuttings चाहिए होंगी और या बहुत सी cuttings जो भी आपके पास अवेलेबल रहे, इस तरह से बहुत सी cuttings कोई भी सक्कुलेंट पौधे की हो, चाहे वो मिनी जेड की हो या फिर दूसरे कोई भी सक्कुलेंट पौधे जो आपके पास वेस्ट रहें cuttings, आप उन सभी cuttings को निकाल लीजिए। दूसरा जो काम करना है आपको, इस तरह से कोई भी पोट लेना होगा, गमला खाली जिसके नीचे एक सुराख होना ज़रूरी है, तो सुराख कर लीजिएगा। अगर आपके गमले के बेस में सुराख ना हो, कोई भी आप बकेट ले लीजिए, कोई भी गमला ले लीजिए, तो उस सुराख को करना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद अब हमें जो काम करना है वो ये कि इस तरह से जो cuttings रहती है, इन cuttings को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है ताकि ये जल्दी से डिकम्पोज हो जाए। तो इस तरह से देखिए, इन cuttings को किसी भी सीजर की हेल्प से इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में आप कट कर लीजिए। इससे बेनिफिट मिल, ये मिलेगा, ये बहुत जल्द डिकम्पोज होंगी। तो इनको आप इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में जो है वो कट करते जाइए। बहुत सी, चाहे ये थिक cuttings रहें, कोशिश कीजिएगा जैसे ज़्यादातर जो cuttings रहें इस तरह से थोड़ी सॉफ्ट वुड रहें। जो पतली स्टेम्स रहती हैं ये बहुत जल्द से डिकम्पोज होती हैं, थोड़ी सी जो मोटी स्टेम्स रहती हैं उनको समय लगता है डिकम्पोज होने में। तो इस तरह से आप बहुत सी cuttings जितनी भी आपके पास अवेलेबल हो, इस तरह से बहुत सी cuttings निकाल लीजिए, इनको छोटे-छोटे पीसेस में इस तरह से कट कर लीजिए। और आप चाहें तो बड़ी cuttings को भी आप यूज़ कर सकते हैं और चाहें तो इनको छोड़ भी सकते हैं, तो ये आपकी चॉइस है। cuttings को निकाल लेने के बाद और इस तरह से पोट में फिल कर लेने के बाद अगला जो काम आता है इसकी प्लेसमेंट का। अब इन cuttings वाले पोट को प्लेस कहाँ किया जाए, रखा कहाँ पर जाए ताकि ये खाद जल्दी से तैयार हो। तो इसको या तो सनलाइट में, जहाँ पर इसको कम से कम भी तीन से चार घंटे की सुबह की जो रोज़ की सनलाइट है वो मिले, या फिर इसको ऐसी जगह जहाँ पर इसको पूरे दिन छन कर थोड़ी बहुत जो जैसे सेमी शेड एरिया हम बोल देते हैं, जहाँ पर थोड़ी बहुत जो धूप है वो छन कर इसको मिलती रहे। बहुत तेज़ सीधी धूप या बिल्कुल छायादार जगह में इसको नहीं रखेंगे, तो जहाँ पर ये जल्दी से डिकम्पोज होना स्टार्ट हो। अब डिकम्पोज डिकम्पोजिंग के इस प्रोसेस को फास्ट करने के लिए, इसको तेज़ करने के लिए क्या किया जाए ये भी जानना बहुत ज़रूरी है।
इसके लिए आपको इस जो गमले में जो है वो वाटरिंग करनी होगी निरंतर, या कह सकता हूँ कि इसकी नमी जो है वो मेंटेन करके रखनी होगी। उसके लिए साथ में पानी के साथ साथ एक जो चीज़ और चाहिए होगी वो इस तरह से यूरिया। यूरिया का आप इसके अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। यूरिया नाइट्रोजन का सोर्स रहता है और बहुत जल्द इस तरह की जो पत्तियों खाद है इसको बनने में हेल्प करता है। तो इस तरह से एक चुटकी यूरिया आपको इस तरह से पानी में डिज़ोल्व कर लेना है। इसको अच्छे से इसमें मिक्स करने के बाद आपको हर सात से दस दिन में इस तरह से इसकी जो वाटरिंग है वो करनी है। वाटरिंग करने से, इसकी नमी मेंटेन करने से ये जो Leaf mould है ये जल्द से तैयार होगी। और दूसरा, बहुत से ऐसे जो इंसेक्ट या पेस्ट रहते हैं ये अट्रैक्ट करेगी, जो कि इस खाद को बहुत जल्द बनने में हेल्प भी करेंगे। दूसरा, इसमें कोई भी आपको गंदी स्मेल नहीं आएगी, इसको कवर करने की भी आपको ज़रूरत नहीं रहेगी, इसको आप ओपन छोड़ दीजिए। बस ऐसा कुछ करने के लगभग एक से डेढ़ महीने के बाद आप नोटिस करेंगे आपकी भी जो खाद है वो इस तरह से बिल्कुल रेडी होने लगेगी, जैसे ये खाद मेरी बनकर तैयार हुई है। तो ये काम आप अभी भी स्टार्ट कर सकते हैं और चाहे तो गर्मी के मौसम में भी कर सकते हैं। तो बस दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.